नमस्कार दोस्तों मैं हीना गुपता प्रयाग प्रशिचा संस्तान के इस चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा प्रोफिट एंड लॉस क्लियर दोस्तों इसको मिंजिन कहते हैं लाव और हानी कि लाव बार में दोस्तों हमने बच्पन से बसाना है को भी समान एंपराभ कर थंसमें घूद करने और कम साल गछे संदों हें या लइडम आफ़ां चैनल ने होडूला आव लऌसं दोस्तों हूब यह हमारे आइडियाई के लेवल पे भी और बेस्की मैथ में बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक है यह हमारे हर कमरेटिव जाम में पूछे जाते हैं तो दोस्तों इसमें हमारे कुछ मुख्य चीजें हैं जैसे सबसे पहले हमारा आता है क्रेमुल दोस्तों क्रेमुल क्या होता है जिस मुल पर कोई वस्तु खरीदी जाती है उसे हम क्रेमुल लगते हैं आपको हमेशा जबी आपको कोशन आपकी सॉल्व करेंगे तो आप से पूछे मतलब हमारे सीधा सीधा ही नहीं देगा कि इस वस्तु पे इतनी रुपए में खई दी क्या होता है जिस मुल्य पर कोई वस्तु खरीदी जाये क्लिया दोस्तों अब हमने वस्तु खरी दिया है तो हम वस्तु बेचेंगे भी तो इसको हम कहते हैं विक्रा मुल क्या हो दोस्तों जिस मुल्य पर कोई वस्तु बेची जाये क्लियर दोस्तों यह एक्जाम मैं बेसिक से पढ़ा रही हूं बेसिक से आपको नौलेज दे रही हूं कि आपको यह बहुत ही इंपोर्डेंट चीज प्रक्राम मुल होता है हमने लागत भी सुनआ है करते नहीं इसमें मेरी इतनी लागत लगी हुए है लागत क्या होता है दोस्तों लागत होता है जैसे कोई वश्तु हमने बनाई है ना कोई वस्तु बनवाते हैं उस पर जितना खर जाता है वह हमां लागत मूले होता है क्लिए रहे हैं इसको हम ली सकते हैं कोई वस्तु बनवाने में लगा खर्च है क्लिया दोस्तों यह तो बात हो गई हमारे से क्रेब और विक्रे लेख लैगत मतलख जो हमारे पैसे की बात है ना इसमें शब्स्जादा हर। जीडिय लेते हैं अब और यह क्यांप लागने की बात नहीं कर रहे है अब slippers के मुला की बात कर रहे हैं ठीक हैं अब क्राइम मुल इसे हमाने पैसे दिया वो तो में खाइलना होता है जो पैसे मोदे ओं और सबसेरे विक्राय मूल होता है और हाली होती है ना अब विक्राय मुल्य प्लस लाग क्लिया दोस्तों उपर वाला एरेस कर दूँ आप लोड का लीजेगा विक्राय मुल्य बड़ाबा हमारा क्राय मुल्य प्लस लाग क्राय मुल्य माइनस हानी क्लिया है क्लाय होगा मतलब की जो हानी हुई है अगर विक्राय मुल्य कम रहता है तक हुमारी हानी होती है तो यह प्लस म दोनों रहता है कि प्लस म् क्या स्बमाक क्या जैसे कोई विक्राय मुल सो रुपय हम असी रुप演 में खड़ी दें तरसल बेता इसमें नला लग हो गया और यही एकना 80 रुपय में बेशते, 80 रुपय में खाइते तो हानी हो जाएगी, अप कोई बस तो कम मूल ले खाइते तो हानी हो जाईगी, अब ना हम लाव और हाने की बात करते हैं , मकैं आधे दोस्तों हमने अभी तक बाते की क्रैमोल वृट क्रैमोल की , अब देखिये ए , हमें क्रैमोल पर पर हमने वस्तु को बेची माइनस क्रेमुल जिस मुल पर हमने वस्तु को खरी दी थी क्लियर है कुला हमार कितना हो गया विक्रेमुल माइनस क्रेमुल ये एक फॉर्मले की तरह है इसलों अपनों घ्यान रखिएगा और नोट भी कर लीजें अगर हम से कुलानी करें कुलानी हम कैसे निकालेंगे कुलानी हम क्रेमुल से निकालेंगे क्रेमुल क्रेम, क्योंकि ज्यादा होगा मैनस विक्रेमुल कम होगा तब हित हमारा हाली होगा है आपसे क्वेशन में यही चीजे से पूछते ना रस्टाचया हम से लाव हमी हम पूछता है जितने में से होगा मतला क्राइमूल ठीक है जितने में से होगा क्राइमूल गुड़े सो क्लियर दोस्तों यह आपका लाप परसंटेज निकलने का है हानी भी आप ऐसे ही निकालेंगे हानी परसंट लाप की जगा हानी रख देंगे और हानी भी अमारा क्राइमूल बे निकले क्लियर दोस्तों क्राइंबूल गुरे सो यह आपके चैनल इसको आप नोट कर लेज़ेगा और याद कर लेज़े इसी पर आपके सारे कोशन सॉल्व हो जाएंगे क्लियर दोस्तों चलिए अब इतना आपको समझ में आ गया तो चलिए हम इससे लिटर कुछ कोशन सॉल्व करत हैं बरते अपने कोशन की तरफ देखें दोस्तों हमारा पहला कोशन एक उवस्तू पांस रूपए में खरीद कर ठीक है मैं मिस हो गया सोड़ी मैं खरीद कर छैसा रूपए में बेज दी गई इस सौधे में कुल लाग तता प्रतीसर लाग ग्याद कीजिए चलिए दोस्तो चलिए चलिए मैं इसको सॉल्म करती हूँ ध्यान से देखें आप लोग पहला कोशन एक बास तो पांस रूपए में खरीद कर खरीदना हमारा क्या हुआ क्राय हूल ले क्राय मूल बडाबर पांस रूपए में खरीदना हमारा क्या दोस्तो फिर कहरा च्छेसर रूपए में बेज दी गई विक्राय बोलावारा कितना है विक्राय मूल बडाबर छेसर रूपए क्लियर दोस्तो आभी मैंने बताया था कि अपूशा इस सौधे में कुल लाव कितना है पहले यह देख लेते हैं फिर प्रतिसर लाव निकालेंगे कुल लाव निकालेंगे मैं अभी बताया था कुल लाव बडाबर हमारा होता है विक्राय मूल माइनस क्राय मूल क्लियर दोस्तो अब मारा विक्राय मूल कितना है छेसो माइनस क्राय मूल कितना है पांसो क्लियर दोस्तों चलिए अब तो सब्सक्राइब निकालना है अभी मैंने बताया था लाब प्रतीशार बराबर लाब पटे में क्रैमूल गुरे सब्सक्राइब तो लाब पर्सेंट थेक है बराबर लाब हमारा कितना है लाब हमारा 100 है भटे में हमारा क्रैमूल कितना है मैंने लिखило पां Cash क्लियर दोस्तों और उसके बास बड़े में आपको 100 कर देना है ठीक है अब देखिए जीरो से जीरो गया ज्यों से जीरो गया पांद उनिक दस 20 तो लाग परसेंट हमारा कितना आतमिया 200% यह हमारा answer हो गया clear दोस्तों समझ में आगया आप लोग को चलिए अब हम अपना next question देखते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो please like कीजिए जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो please subscribe कर लिजिए अपने दोस्तों के साथ भी share कीजिए आज यह topic जो मैं आपको पढ़ा रही है बहुत ही important है आपके इजाम के view से जाए आप completion का इजाम दीजिए जाए आप RDI का इजाम दीजिए कोई भी इजाम देंगे आजकर तो छोटे बच्चों का level जो है हाइ स्कूल एर्ट इन सब में भी profit and loss पूशे जाते हैं तो मैंने बहुत ही basic से उठाया है तो यह सब के लिए useful है clear है दोस्तों? चलिए अपना next question देखते हैं देखिए दोस्तों हमारा दूसरा question 742 रुपय की लागत से तयार एक वस्त को 700 रुपय में बेचा गया इस प्रकार वस्त पर कितने परतिस्त की हानी हुई देखिए दोस्तों हानी कैसे ही आपको पता है कि 742 रुपय की लागत से बनाया गया था जो 700 रुपय में जा गया तो चाहिए से बाते हानी होई है ना तो इसको भी आप फॉर्मिलेट पे रख किया फिर बताईए इसका अंसर क्या होगा सॉल्ब किजी आप लो चलिए इसको सॉल्ब करते हैं 742 रुपई की लागस्त तयार तयार किया गया मतला कि खरीदा गया जिसका हम क्रैम होल 742 हो गया फिर आगे क्या रहा है कि एक बस तुको 700 रुपई में बेचा गया तो विक्रैम होल अमारा कित्ता हो गया विक्रैम होल हमारा 700 रुपई हो गया ठीक है अब हम अब हम क्या निकालेंगे, हानी निकालेंगे, हानी पेशन से पूछा है, हानी पड़ाबार हमने क्या निकाला था, हानी, पूल हानी, हमने फॉर्मला आपको बताया था, कड़ाय मुल्य माइनस लिपकड़ाय मुल्य देखी दोस्तों सब ज़्यादा Convasion हमें इसी में होता है कि कब वंहें Cremil – Cremil करना होता है और कब वंहें cramil // cremil करना होता है तो देखें ज़सी बात है जब वमन लाव होता है तो हमारा exhaust developed Cremil यदा रहता है संद्ट क्रम – CRM करते हैं ठीक लाब में और हानी में हमारा विक्रेमूल कम रहता है तो क्रेमूल माइनस विक्रेमूल करते है ठीक है, क्लियर रहे आपको चलिए अब हम हानी निकाल लेए तो हमारा क्रेमूल कितना है सासो बायालीज अब विक्रेमूल हमारा कितना है, सासो क्लियर है मादरस करें के इतना रहे गा 42 जो सॉरी एक लेर सास्टो में सास्टो गया सास्टो इस इतना आप लोगों समझने आ गया सास्टो बैली से ऐसे रचा हो रहा यह हमारा हानी आ गया अब हमें क्या निकालना है हानी पतीशल है न तो हम यहां लिखते हैं खानी प्रदीशल हानी प्रदीशल दोस्तों उमने क्या पढ़ा था चा फाम्ला था इसका खानी बटे में क्राव गूल पूरे सो यह फाम्ला मैंने आपको बताया था अब इसी पर मकना रख देंगे खानी हमारा कितना है 42, 42 क्राव मुलने वारा कितना है 742 बूरे सो अब इसको हम सॉल्प करेंगे देख है हम 7 सब्सकर्ट करें 2 से भी करके फिर हम 7 से कर सकते हैं चली 2 से इसकर्डे ते छोटी की जीर्श आते हैं तो अकम 2, 2-3-4, 2 अकम 2 2-3-6, 2-14, 2 अकम 2 अब हम 7 से कर करेंगे 7-3-20, 7 बचे, 35-7-21 इसको हम लिखेंगे, हमारों जाएगा 300 बटे 53, है ना, इसको हम और छोटा कर सकते हैं, और छोटा करेंगे 53, पॉम 300 भाज देंगे तो हमारा पासवर जाएगा 53, अब बचेगा हमारा 53, यह हमारा answer आएगा, इतने percent, clear दोस्तों, दिखना है आप लोको, clearly, आप इस वोश्रम कैसे आएगा, तो स्पेस नहीं से में सौर में के यह देखिए, आप इस तरह से करेंगे, 300 बटे 53, यह ना, आप भाज देंगे, यह पासवर जाएगा, इन पजी पंद्रा, हासी ले, बज़ों पजी से 26, इसको मानस करेंगे, 10 में से 5 यह 5, 9 में से 3 गया, 6, 6 गया, 3, यह जीरो बजी, ठीक है, तो जो 6 बसता है, उपर रहता है, जो भाज पर नाता है, वो बीच में ता है, और नीचे, जिससे हम भाज देते हैं, तो समझ में आगे आपको, चलिए, तो अभी हमने एक लाथ निकालना सीखा, और हानी निकालना सीखा है, ना, चलिए, अब नेस्ट कोर्शन देखते हैं, देखें दोस्तों, हमारे में इस कोर्शन, एक कुर्सी की लागत, 180 रुपए आई, उससे 200 से ओला रुपए में बेचने पर, कितने प्रतिसत का लाभ होगा, हमने एक कुर्सी बनवाई, जिस पर हमारा पूरा खर्च, 180 रुपए है, है ना, अब उससे 216 रुपए में हमने बेचा, तो हमको लाभ बताना है, चलिए, आप लोग ट्राइ कीजिए, चलिए, देखते हैं करें सॉल होगा, पहले की तरहीं सॉल होगा, लागत इतने पर आई, तो हम इसको लिख सकते हैं, क्रे मुल, बराबर 180 रुपए है, क्लिए है, उससे 200 सोलर पर में बेचने पर, मतलब विक्रे मुल, विक्रे मुल, 260 रुपए, क्लिए हैं, अब हमें लाग निकालना है, तो पहले हम लाग बड़ी से निकालना है, तो पहले हम लाग निकालेंगे, तो पुल लाग बड़ाबर हमारा हो जाएगा, विक्रे मुल्य माइनस क्रे मुल्य, क्रे मुल्य मारा कितना है, 216, माइनस क्रे मुल्य कितना है, 180, अब इसको मादस करेंगे, 6, 21, 31, 32, 36, यह हमारा लाग आया, ठीक है, अब हमें लाग निकालना है, लाग प्रतीसकात दुट dewगाब रमला मेरे क्या बढ़ा भी, लाग जितना आता हो उसको और उपर जटते हैं, और नीचे में अपना क्रे मुल्य लिखते हैं, नीचे में क्रे मुल्य लिखते हैं, और गुढे में सोब, क्लियर है, अब हमारा लाग कितना था?, 36, और हमारा क्रेंबूल ने कितना है 180 गुड़े 100 इतना समझ जा गया आप लोगको अब इसको हम सॉल्ब करेंगे 0-0 कर गया 18-36 2 गुड़े 10 20 परसंद यह हमारा एंसर हुआ समझ में आ रहा आप लोगको तो जिसको अच्छा लगणाओ प्लीस लाइक किज़ें जाजी से तो इतना आप लोग इतन क्ले लिए आप तो आप आसानी से लाग और हानी निकाल सकते हैं है ना चलिए अपना नेस्ट कोश्चन देखते हैं देखे दोस्तों अब नेस्ट कोश्चन एक मेज जिसकी कीमत 750 रुपए थी 4% हानी पर बेची गई उसका विक्रे मूल क्या होगा देखे अब तक हमको सीधा क्रे मूल विक्रे मूल निकाला था आप कहळा कि 4% हानी पर बेची गई है अब हमें परसेंटेज पता है हमें बिक्ड़े मुल निकालना है ठीक है चलिए इसको solve किजिए आप लोग देखे दोस्ते कैसे solve होगा इस दो ताई कैसे solve होगा है न या तो आप इसका निकालकर 750 कोई में संक्या आपने आपका 100% होती है इसका 4% निकालकर आप इसमों माइनस कर दें या तो जो हमारा रूल से उसको देखते है हमारा क्राइम मुले कितना है 750 रूपर ठीक है कुल लाव कुल हानी हमारा 100% है हमारा 4% ठीक क्लियर है अब देखिए हमें विक्रे मूल निकालना है विक्रे मूल निकालना है ताके हम इसका 4% निकाल ले तो 4% हम कैसे निकासते है 750 का 4% 800 ठीक है अब इसको हम सॉल्व करेंगे जुआ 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 गे पांद उनी 10 15 15 पचे पचात तर ना अब दो दुनी 4 यह मारा जाएगा 30 ठीक है तो 4% पड़ा मार कितमा हुआ 30 तो हम मिट्रा मूल यह है क्या निकला हानी ठीक है हानी का मूल निकला ठीक क्राय मूल गुड़े हानी पर तीसाथ बट्टिय में 100 इसका फॉर्मला में रिख जैती हूँ हानी बड़ाबर क्राय मूल गुड़े हानी पर तीसाथ बट्टा सौ यह फॉर्मला आप लो एड़ता लेजेगा ठीक है अब इसमें से हम क्राय मूल बिकर में निकालेंगे तो मैं आपको पता है ना बिकर मूल बड़ाबर क्या होता हमारा यहां मली दिरती हूँ क्राय मूल लिया माइनस हानी यह बताया तापको अभी क्राय मूल हमारा कितना है सास्तो पचास माइनस हानी कितना हमारा तीस तो हमारा आंसर आगे है सास्तो बेल्स तो जाए दोस्तों यह हमारा फर्स्त तरीका था आप इस तरीक यह फॉर्मुला रखके इस तरीका सकते है अब आप इसको दूसर तरह कैसे करें इतना प्लोग नोट कर लिया समझझ याप लोग ने आप इसको लेज कर रही हूं अगर आप चान्थ इसका कि इसलोड ले लिजेगा थिक्छा मैं दूसरा बता रही हूं गोर्ड में जगा का मैं इसनर को इरेज करना पड़ रहा है देख इस चार परसेंट यह था है ना, तो हमें पता है कोई भी नमबर आप में आपका सो परसेंट होता है, यह मैं आपको सौर्ट बता रही हूं, किकि इसमें आपको दो बार करना पड़ा है ना, इस सेकर्ण में आप क्या करेंगे, साथ सो पचास का यह सो परसेंट होता है, तो आप चार परसेंट माइनस कर दो, तो नाटी सिक्स, और बॉर्ण में हंड़ेड है ना, अब इसको आप कट करोगे, जिरो जिरो पांद में दास, पंदरा, दो चोकार, दो आट सोलर, पंदरा गुए अटालीस, इसको आप गुड बंदर चोक साथ, बाड़ा, बाद तर, यह मरांसर आ गया, देखें, इसमें आपको इतना ही कल्कुलेशन करना पड़ा, उसमें क्या था, कि आप पहले हारी निकाले हो, फिर माइनस करके, दो स्टेप में किये हो, यह आपका इसी स्टेप में हो गया, तो जो आपको परसेंट होता है, अपने आपका नंबर, उसका मैंने चार परसेंट घटा दे, क्योंकि चार परसेंट हमारा हानी था, तो हम 96% पर डाट सॉल्व कर लिए, समाझ में आगा आप लोगों को, चली, एक लास्ट कोश्चन देख लेते हैं, और उमीदक माने, जितना आप समझा आप लोगों समझ में आप लोगों गया, चली, एक लास्ट कोश्चन देख लेते हैं, देखे हमारा नेज्ट कोश्चन, एक व्यक्ति ने, एक व्यक्ति ने 12 वस्त में, 12 रुपए में खरीद कर, एक रुपए 35 पैसे, रुपए प्रतिन वस्त की भाव से बेच दी, सौदे में उसका लाग प्रदीसर बताईए, चली दोस्ते इसको सौल कीजिए, एक वस्तु का निकाल सकते हैं, चाने तो बाड़ा वस्तु का भी निकाल सकते हैं, आईए देखे कैसे करना है, क्रामूल पहले हम इसे बारा वस्तु दे रहा है बारा रुपए दे रहा है एक वस्तु कितने का होगा वह हम निकल लेते हैं एक वस्तु की कीमत बारा रुपए में बारा वस्तु यह हमारा एक रुपए में आ गया तो क्रेम मुल हमारा कितना हो गया, एक उपर, ठीक है, यह हमारा क्रेम मुल दुग गया, clear है, दूस्टा लेकर करकार है, एक उपर पती, बस्तु की कीमत से बेज़ दी गया, तो हमारा क्रेम मुल कितना हुआ, लेकर पतीज़ पैसे मारा विप्रेम मुल दूगया, यह हमारा एक उपर कीमत है, तो हमारा लाव कितना होगा, लाव बाबा हमारा हो जाएगा, विप्रे मुल दूगया, माइनस प्रेम मुल दूगया, फिक क्रेम मुल हुआ कितना है, एक दस हमलों दूपार बदाब, एक उपर पचीज़ पैसे, और क्रेम मुल हमारा है, एक उपर, एक उपर जाएगा, पचीज़ पैसे, खिक, अब हमें लाव प्रतीशत निकालना है, लाव प्रतीशत, लाव हमार कितना है, पचीज़ पैसे, फार्मुल दूगया, लाव नीचे में प्रेम मुल दूगया, और गुड़े में सो, लियर है, लाव हमार कितना है, पचीज़ पैसा, क्रेम मुल कितना है, एक उपर, गुड़े सो, देखिए, उपर दसमलों में है, दसमलों में आने क्लिए हम क्या करेंगे, दो पॉइंट पर दसमलों है, जहां, उपर नीचे, सो से पुरा कर देंगे, तो नीचे, उपर कितना हो जाएगा हमारा, दिकर आपनों क्याओं पर, मैं आ कर देतो हूँ, उपर मा जाएगा, पचीज, गूरे सो, और नीचे मा जाएगा सो, सो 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 केंसे, हमारा पचीज परसेंट एंसल आ जाएगा, क्लिए दोस्तों समझ में आगे आपको बेके इसमें क्या रहा है प्रतिवस्तु के बहुत से प्रतिशन प्रतिशन निकाल के प्रतिशन निकालेंगे तब भी हमां लाब प्रतिशन इतना ही आएगा कि प्रतिशन इतना है अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए हमाया चर्ण को जूनो ने अभी तक सब्सक्राइम ने किया है वो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और मिलते हैं लेश्ट क्लास में थैंक यू